Welcome दोस्तों, DEVBHOOMI EDUCATION POINT में आपका स्वागत है एक बार फिर से। दोस्तों जैसे कि आपको पता है एलटी की भर्ती आ गई और आपको इसके रिगार्डिंग बहुत ज़्यादा doubts आपके अंदर आ रहे हैं। देखिए इसमें क्या होता है ना कि एक ही आ, मतलब आपके कमेंट के इतने लोगों के रिप्लाई करना यार कई बार पॉसिबल नहीं हो पाता है, तो इसीलिए हम क्या करते हैं एक वीडियो बनाते हैं जिसके माध्यम से आपके कमेंट को देखते हुए सभी लोगों को उसका जवाब मिल जाता है। देखिए इसमें कई चीज़ें हैं, एक तो नया सिलेबस हुआ है तो सिलेबस के बारे में डिस्कशन बहुत ज़रूरी हो जाएगा, क्योंकि इसमें अभी अभी ये है ना जो मार्क्स का वेटेज है, आपको ये नहीं पता कि किस सेक्शन से कितना आएगा। जैसे पेडागोजी है तो वो कितना आने वाला है और बाकी जो जी के जी एस का पार्ट है वो कितना आने वाला है और सब्जेक्ट में आ, कितना वेटेज रहेगा, जैसे जूलॉजी बॉटनी केमिस्ट्री, ठीक है, इसका कितना कितना वेटेज इसका रहेगा, तो ये चीज़ें नहीं पता है। और संभवतः है आज या कल में ही जो है आयोग के द्वारा ये चीज़ भी दे दी जाएगी किसका वेटेज कितना है, अंक, अंकों का जो पूरा वो कहेंगे विभाजन कहेंगे वो कर दिया जाएगा सही तरीके से और ये जारी हो जाएगा। ठीक है, तो इसका मोटा मोटा एक अपनी तरफ से हम बता देंगे, लेकिन मैं नहीं चाहता हूँ कि किसी भी तरीके की ऐसी जानकारी आपको दे दी जाए जो बिल्कुल पुख्ता ना हो। ठीक है, तो इसीलिए मैं उस बारे में ज़्यादा बात नहीं कर रहा हूँ अभी फ़िलहाल। इंतज़ार करते हैं एक दो दिन का, आयोग से उम्मीद करता हूँ आ जाएगा। अभी इस वीडियो में आपको वो बताना है दोस्तों, जैसे आपने मैंने जो कल वीडियो बनाया था एलटी के लिए, उसमें आपके बहुत सारे कमेंट आए थे, आप लोगों को बहुत सारे डाउट थे, तो उन कमेंट को देखते हुए मैं एक एक करके आप लोगों के डाउट क्लियर करते चलूँगा। तो आपका भी कोई प्रश्न है तो आप वीडियो को पूरा देखिए, कहीं ना कहीं आपके प्रश्न का सवाल जवाब आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर आपके आप लोगों के कमेंट आए हैं। आ, सर कॉमर्स की कितनी कम पोस्ट हैं, इसका क्या होगा? देखिए यहाँ पर भाई आ, कम पोस्ट हैं, ज़्यादा पोस्ट है। पिछली बार एसएसटी में जो है प, प, थी ही नहीं, ठीक है, तो आ, इस बार तो चलो ठीक है आए हैं। अब ये कह रहे हैं कोई आ, कि फॉर्म नहीं आ रहे, क्यों नहीं आ रहे, इतना समय हो गया है। पहले कह रहे थे फॉर्म नहीं आ रहे हैं, ठीक है, अब फॉर्म आ गए तो सिलेबस गलत है। भाई इतना समय मिल तो रहा है, करो ना तैयारी। अब देखो सिलेबस गलत है सही है, ये हमारा टॉपिक नहीं है। सिलेबस जो बन गया आप लोगों को सिर्फ उसकी तैयारी करनी है, ठीक है ना, उसके बाद इसमें कुछ भी नहीं कर सकते हैं। सब्जेक्ट में मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं दिया दिया नहीं गया है, तो बिल्कुल सही बात है भाई, वीरेंद्र कुमार का कहना है, तो अभी नहीं दिया गया है, वही मैं आपसे बात कर रहा था, ये हो जाएगा। ठीक है भाई, सिलेबस ने तो डिमोटिवेट कर दिया, लेकिन कोई डिमोटिवेशन नहीं है, आप लोग जो है अपनी तैयारी करते रहिए सिलेबस के अकॉर्डिंग, जैसे जैसे सिलेबस दिया आप अपना सब्जेक्ट तैयार कीजिए। और सिलेबस में देखिए जीके में आपको ऐसा नहीं पढ़ना है कि आपको पॉलिटी पूरी पढ़नी है, पूरी ज्योग्राफी आपको पढ़नी है, पूरी हिस्ट्री आपको पढ़नी है, ऐसा कुछ नहीं है। उसमें कुछ कुछ चीज़ें दी हैं जो ही आपको बिल्कुल उतना ही पढ़ना है, तो आप लोग जो है इस पर ध्यान रखें। अदर स्टेट्स के फॉर्म फिल कर सकते हैं या नहीं, प्रियंका वर्मा जी कह रही हैं। तो यहाँ पर देखिए अदर स्टेट्स का ये है ना, जो अगर आपके पास उत्तराखंड का डोमिसाइल होना चाहिए, अगर आप अदर स्टेट से हैं, आपके माता पिता में से कोई भी अगर उत्तराखंड के जो है या केंद्र सरकार के या फिर उत्तराखंड गवर्नमेंट के अंदर काम करते हैं, ठीक है, एम्प्लॉय हैं यहाँ पर थे पहले से जिनको, तो आप भी उस फॉर्म को भर पाएंगे, अदरवाइज़ आप नहीं भर सकते हैं ये फॉर्म को, ठीक है। तो ये देख लीजिए, तो आप लोगों के कमेंट है, इसी का मैं जवाब देने के लिए वीडियो मैंने बनाया है। सर मैंने अभी एनरोलमेंट ऑफिस में नाम नहीं लिखाया है, तो क्या मैं एलटी का फॉर्म फिल कर सकती हूँ या नहीं? देखिए enrolment environment sorry employment office में अगर आपने अभी तक नहीं एनरोल करा रखा है तो आप क्या करेंगे, करा लीजिए, क्योंकि जो आजकल तो तीन दिन में चार दिन में हो जाता है ना, तो आप लोग ऑनलाइन अप्लाई करना होता है, तो जब लास्ट डेट होती है ना उससे पहले आपका अप्लाई हो जाना चाहिए, तो तब आप इस फॉर्म को भर पाएंगे। तो हाँ, आप इस फॉर्म को भर पाएंगे अगर आप जो है कर लेते हैं फटाफट से वहाँ पर अपने आप को इनरोल, ठीक है, रजिस्टर रजिस्ट्रेशन अपना करा पाते। तो क्या अदर स्टेट वाले भी फिल कर सकते हैं, या जवाब हमने दे दिया है। देखिए कला का सिलेबस क्या है, कला का सिलेबस जो है उसमें दिया होगा, अभी मैंने सिलेबस डिस्कस नहीं किया है, अगर आप चाहते हो, इसलिए मैंने नहीं बनाया क्योंकि यार पीडीएफ में दिया हुआ सिलेबस है, इसलिए मैंने डिस्कस नहीं किया है। अगर आप चाहते हो तो उसके बारे में भी डिस्कस हम कर देंगे। सर प्लीज़ फुल सिलेबस की पीडीएफ डाल दीजिए कॉमर्स सब्जेक्ट की। जो विज्ञप्ति है ना वो उसके लास्ट में आप देखते हैं ना, जैसे जो विज्ञप्ति आई है, जो नोटिफिकेशन आया है पूरा डिटेल्ड वाला नोटिफिकेशन, उसके विज्ञप्ति को जब आप स्क्रॉल करेंगे तो लास्ट में सिलेबस दिया हुआ है, तो वो आपको वहीं से मिल जाएगा। सिलेबस कहाँ से डाउनलोड करो इंग्लिश का, देखिए सिलेबस उसमें है भाई, जो पीडीएफ में आया हुआ है वो आपको संभवतः इस तरह के प्रश्न जिसके थे उनको जवाब मिल गया होगा। तो आप पीडीएफ को स्क्रॉल करना जिसमें विज्ञप्ति और पोस्ट डिटेल वगैरह सब कुछ आया है, लास्ट में देखना आप हर सब्जेक्ट का सिलेबस उसमें दिया गया है, ठीक है। सर पेडागोजी कितने मार्क्स की आएगी, वही हम डिस्कस कर रहे हैं पेडागोजी के बारे में। तो अभी देखा पेडागोजी पहले तीस नंबर की आती थी, अभी पचास के अंदर ही बाकी चीज़ों के साथ इसको कर दिया है, तो संभवतः पच्चीस से तीस के बीच में रहेगी यार ये भी ना, अभी भी पच्चीस मार्क्स तो एटलीस्ट रहेगी ही रहेगी, ठीक है। सर प्लीज़ बताइए होम साइंस के लिए टेट की ज़रूरत है क्या? देखो टेट जो है प्रत्येक सब्जेक्ट के लिए है। परसों जिस दिन मैंने वीडियो बनाया था उस दिन मैंने बताया हुआ था और मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया था पहले एक वीडियो बना के कि भाई किस सब्जेक्ट के लिए क्या चाहिए। और दूसरी बात यह है कि जब आप एलटी के टीचर बनते हैं तो एलटी के टीचर के लिए, किसी भी टीचर के लिए टेट की आवश्यकता होती है, ठीक है। अगर बीएड मांगा है तो उसके साथ टेट जरूर करना पड़ेगा आपको, चाहे सी टेट सेकंड करो या फिर यू टेट सेकंड करो, तो ये यहाँ पर जो है रहता ही है। सर अपेयरिंग वाले भी फॉर्म भर सकते हैं क्या? नहीं, अपेयरिंग वाले फॉर्म नहीं भर सकते हैं, क्योंकि अपेयरिंग में ऐसा होता है, आप अगर मार्कशीट है ना जिसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, आपकी जो मार्कशीट में डेट पड़ी होती है वही डेट चेक की जाती है। जिस दिन आपने फॉर्म भरने की लास्ट डेट थी उससे पहले की डेट अगर मार्कशीट में नहीं होगी तो फिर आपका वेरिफिकेशन जो है आपको बाहर कर दिया जाएगा, कैंसिल कर दिया जाएगा आपका अभ्यर्थन, ठीक है। सर मेरी एज फोर्टी टू ईयर चार मंथ हो एक जुलाई को, तो क्या मैं एलटी के लिए नहीं? आप देखिए एक जुलाई को जो कैलकुलेशन की डेट दी गई है, अगर आपकी एज फोर्टी टू से ज़्यादा हो गई है तो फिर आप इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे।
ठीक है, मीना रावत जी कह रही हैं सर अब आप तैयारी करा दीजिए। अच्छा, तो देखिए इतना प्रॉपर तो हम नहीं करा पाएंगे, अगर हम कराएंगे भी तो हम Science और पेडागोजी की ही करा सकते हैं, क्योंकि बाकी चीज़ों की हमारे पास इतनी अवेलेबिलिटी नहीं है फ़िलहाल टीचर्स वगैरह की। तो बस ये है कि ना यार प्रॉपर तैयारी तो नहीं हो पाएगी, लेकिन हाँ आपको जो है समय समय पर हम पेपर्स और वो चीज़ें प्रोवाइड करा देंगे, बहुत सारी आपकी मदद हम यहाँ पर से कर देंगे, आप हमसे जुड़े रहेंगे तो ठीक है। तो बीएड सेकेंड ईयर वालों के लिए कोई पोस्ट है? देखिए बीएड सेकेंड ईयर वालों के लिए क्या ही है, अब इसमें तो कुछ नहीं कर सकते, लेकिन आने वाले समय में आपके लिए ज़रूर होगा। Sir please form filling process भी बताना। बिल्कुल इसका वीडियो बना देंगे। सर हमने सर हमें Science सब्जेक्ट के लिए टीटी क्वालिफाई होना ज़रूरी है या नहीं है? ठीक है, देखिए Science सब्जेक्ट के लिए टीटी क्या होता है, टेट मतलब ना, आपका कहने का मतलब होगा TET side. Sumit Swati vlogs shorts, ठीक है, आपका नाम है, तो आपने पूछा है, तो इसके लिए भाई साइ होम Science के लिए मैं आपको बता चुका हूँ पहले ही, ठीक है, होम Science के लिए ही पूछा, सॉरी। आप यूपी स्टेट के फिल कर सकते हैं क्या? देखिए यूपी के स्टेट के मैंने पहले ही बता दिया, आपको शायद इसका जवाब मिल गया होगा। अदर स्टेट आप फॉर्म फिल कर सकते हैं या नहीं, ठीक है। सर एसएसटी में चारों सब्जेक्ट करना होगा या सिर्फ दो ही? देखिए चारों सब्जेक्ट के नाम दिए हैं, उन चार सब्जेक्ट में से आपके पास दो सब्जेक्ट जो है बीए फाइनल तक रहने चाहिए, तब आप इस फॉर्म को भरने के कॉम्बिनेशन आपके पास बन पाएगा। दूसरा चार सब्जेक्ट है तो उस क्वेश्चन जो होंगे वो सभी से आपके आने वाले हैं। प्रवक्ता की वैकेंसी कब तक आ रही है प्लीज़ बताएं। देखिए इसके लिए कोई इन्फॉर्मेशन अभी नहीं है और अब इलेक्शन के बाद ही आएगा जो आएगा। C TET second paper clear होने पर मैं फॉर्म भर सकती हूँ क्या, आ, या यूटेट भी कंप्लीट कंपलसरी? नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। आपके पास टेट होना चाहिए, चाहे आप अरविस वर्ड करके आपका नाम है, तो चाहे आपके पास सी टेट है चाहे आपके पास यूटेट है, ठीक है, दोनों में से एक चीज़ हो तो आप इस फॉर्म को भर पाएंगे, ठीक है। पूरे मंडल में सिर्फ दो सीट हैं कॉमर्स की। हाँ भाई ऐसा होगा, क्योंकि पिछली बार जो एसएसटी था वो भी उत्तराखंड में ज़्यादा सीटें नहीं थी, आठ नौ आठ दस सीटें थी, तो होगा, ऐसा होगा इस बार। अदर स्टेट वाले भर सकते हैं क्या? इसका जवाब मैं दे चुका हूँ। अगर मैं अभी ओबीसी सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करता हूँ तो वो वैलिड होगा या नहीं? बिल्कुल वैलिड होगा, क्योंकि जब जो भी दिया रहता है उसमें जो आपके फॉर्म भरने की लास्ट डेट है ना, उससे पहले का वैलिड होगा। पहले एक समय ऐसा हुआ होता था कि उस समय विज्ञप्ति निकलने से पहले की वैलिडिटी होती थी, जब विज्ञप्ति निकल के उसके बाद की डेट नहीं मांगते थे, ठीक है, तो अब ये चीज़ चेंज कर दिया गया है। सर मार्क्स डिवाइड नहीं किए गए हैं, जीके रीजनिंग और पेडागोजी के बता दीजिए। तो यही मैं आपको सबसे पहले मैंने आपसे डिस्कस में कर लिया है, संभवतः आपको जवाब मिल गया होगा मोनिका खोलिया जी को, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। आ, क्या पूछा है सर प्लीज़ बताएं कि गढ़वाल वाले कुमाऊं से अप्लाई कर सकते हैं। देखो जब आप फॉर्म भरोगे ना उसमें आपको पूछा नहीं जाएगा कि आप गढ़वाल से अप्लाई करो या कुमाऊं से अप्लाई करो, आपको सिर्फ केवल फॉर्म भरना है। जो मेरिट बनेगी, फाइनल मेरिट बनेगी यार, उसी के हिसाब से फिर आपको गढ़वाल या कुमाऊं मिल सकता है। सर इलेवंथ ट्वेल्थ की कोई वैकेंसी जिनकी नोटिफिकेशन हिंदी में है जो पूरा समझ नहीं आता, एलटी मैथ्स में सिर्फ फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स तीनों आ जाएगी पचास मार्क्स में। देखो एलटी मैथ्स में जो है आपकी केमिस्ट्री नहीं आने वाली है। मैंने पहले भी वीडियो बनाया था, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया था, मैंने बोला भी था उस वीडियो में कि भाई देख लो देख लो, पूरा डिटेल में समझाया था, आप लोग देखते नहीं हो सही से। देखो क्या है, मैं अभी फिर बता दे रहा हूँ, अगर आपने मैथ्स सब्जेक्ट से एलटी के लिए भरा है तो भरोगे या फिर तैयारी कर रहे हो तो आपको केवल मैथ्स और फिजिक्स से सब्जेक्ट का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। केमिस्ट्री जो होती है वो जूलॉजी और बॉटनी वालों के लिए आती है, वो साइंस वालों के लिए बायो के साथ, ठीक है। मैथ्स के साथ केवल फिजिक्स आती है और बाकी जो पचास नंबर का एक्स्ट्रा जो दिया है वो तो है ही, ठीक है। चलिए बात करेंगे आगे। सर मुझे आ, हिंदी की ऑनलाइन क्लास लेनी है एलटी के लिए। देखो भाई फ़िलहाल हमारे पास तो नहीं है, देखिए यूट्यूब में बहुत सारी आपको मिल सकती हैं और बाकी पेड कोर्सेज भी आपको मिल जाएंगे। और हिंदी के लिए जो है आप सर्च करेंगे यूट्यूब में तो आपको मिल जाएंगे बहुत सारे, और बाकी क्वेश्चन पेपर और वो सारी चीज़ें तो हम आपको दे ही देते हैं। Uttarakhand LT कॉमर्स में कितनी वैकेंसी है सर? देखो विज्ञप्ति डिटेल में देखो, मैंने परसों आपको बताया था भाई कॉमर्स में कितनी है, और सुनने में आ रहा है कि अभी किसी का कमेंट आया था दो तीन ही पद हैं, उसमें ज़्यादा नहीं है, कम ही होंगे। लेकिन अगर ऑल ओवर आप देखेंगे कैलकुलेट करके, तो मैंने परसों आपको बताया था जिस दिन ये वीडियो बना रखा है, तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी आप देख सकते हैं जब मैंने डिटेल नोटिफिकेशन बनाया था। यूपी वाले भर सकते हैं क्या, इसका जवाब पहले दे चुका हूँ मैं। आ, सर आज तक नहीं हो पाया, अब तो सिलेबस भी चेंज हो गया, क्या मैं, देखो ऐसा कुछ नहीं है, आज तक नहीं हो पाया, ज़रूरी नहीं है हर चीज़ पहली बार में हो जाए, ठीक है। एक किसी चीज़ का भी एक समय होता है, हमें डिमोटिवेट नहीं होना है, तो आ, इस पर लगे रहना है, बने रहना है, ठीक है। आ, इसमें मैथ्स के साथ फिजिक्स भी आएगी, तो बिल्कुल सही बात है, मैथ्स के साथ फिजिक्स आएगी, बता दिया है मैंने। बेचारे जनरल बॉयज़, सब सीट्स तो डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के लिए बुक हैं। देखो भाई अगर इतना सोचते रहोगे तो फिर तो गई बात ना, जिसको सिलेक्शन लेना होगा ना उसने आ, सोच लिया होगा और उसने उसकी नज़र केवल एक सीट पे होगी और वो ये सोचेगा कि बस एक ही सीट बहुत है भाई, मुझे एक ही सीट चाहिए थी और वो आ गई है, ठीक है। तो इस तरह से डिमोटिवेट अगर होते रहोगे तो फिर दिमाग में उल्टे सीधे चीज़ें आती रहेंगी और आप, आप जो है नेगेटिव होते रहोगे। इसलिए प्रिपरेशन करो जम के, और आपको एक सीट चाहिए है और उस पर सीधे सीधे नज़र मारो, ठीक है। अगर आप ध्यान से सोचोगे तो आपके लिए भी बहुत है और उनके लिए भी बहुत है, ठीक है। सिर्फ सर इफ़ मैं सब्जेक्ट जूलॉजी डालूंगी तो मुझे पचास जो का ओनली जूलॉजी ही आएगी? नहीं, ऐसा नहीं होता है, आपको जूलॉजी, बॉटनी और केमिस्ट्री तीनों से पूछा जाएगा, ठीक है। संतोष कोहली जी, आपका शायद सवाल यही था, ठीक से थोड़ा सा मिस टाइपिंग हुआ है लेकिन कोई बात नहीं, आपका सवाल यही था कि आपको सिर्फ जूलॉजी से पूछा जाएगा, ऐसा नहीं होता, आपसे सभी चीज़ पूछा जाएगा। सर प्रवक्ता की भर्ती कब आएगी? देखिए भाई इसके बारे में मैं बता चुका हूँ। यूपी वाले नहीं फिल कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। ड्राइंग के लिए भी टेट चाहिए, बिल्कुल, जब बीएड अगर उसमें अप्लाई दे दिया है तो फिर टेट हर किसी के लिए चाहिए होगा। Sir E V S E W S की वैधता के बारे में भी बताएं, क्योंकि इकतीस मार्च को वैधता ख़त्म हो रही है। देखो इसका सबसे सही जवाब आपको बता दूँ ना, इकतीस मार्च को अगर ख़त्म हो रही है तो भाई आप जल्दी से उसको रिन्यूअल करा लो।
ठीक है, रिन्यूअल करा लो, उनको रिन्यू करा लो, तो इससे क्या होगा कि आपकी वैधता होने से पहले कोई डाउट उसमें रहेगा नहीं, ठीक है। चलिए सर, एज एक जुलाई 2024 दे रखी है, सबकी कितनी लेट भर्ती आई है? एक जुलाई 2023 होनी चाहिए थी, ठीक है। कई लोगों ने फॉर्म भरने में मौका मिलता, कई लोगों को फॉर्म भरने का मौका मिलता। देखो ऐसा है, आ, ये बात सही है। अब हमको हर किसी को लगता है कि थोड़ा पहले हो जाता, लेकिन गवर्नमेंट के अपने इश्यू हैं, अपनी अपनी दलीलें हैं कि भाई ऐसा हो गया, वैसा हो गया, ये हो गया, वो हो गया। तो काफ़ी समय से हम सोच तो रहे थे कि भर्ती आने वाली है, लेकिन आप लोगों को, कई लोगों को सही कहा आपने कि मौका नहीं मिल पा रहा है। तो अब इसके लिए क्या ही कर सकते हैं, गवर्नमेंट ने जो बोल दिया, जो कर दिया, तो वो फिर जो है अब होना ही है। सिलेबस तो ठीक है ना, प्रॉब्लम Science ही Science है, टफ लगता, बाकी का इजी लगता है, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, Science टफ लगता है तो उसकी मेरिट भी थोड़ा कम ही जाती है, ऐसी चिंता की बात भी नहीं है। महिला आरक्षण आयु का मिला के कितनी आयु तक की महिला फॉर्म भर सकती है? देखो भाई, ये कैलकुलेशन के लिए फिर समय लगेगा, ये कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। बाकी 42 एज उसमें मांगा गया है, और बाकी कुछ अन्य उनके लिए पाँच साल तक का मैक्सिमम रिलैक्सेशन मिल जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। मेरिट के हिसाब से गढ़वाल कुमाऊं में कहीं भी भेजते हैं, बिल्कुल सही बात है, ठीक है, आपको कहीं भी भेज देंगे, लास्ट में जो मेरिट बनेगी कंबाइंड ही बनती है। सर एसएसटी में हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल Science और इकोनॉमिक्स में से दो सब्जेक्ट ही पढ़ने होंगे या सभी? सर प्लीज़ कंफर्म कराएं, ठीक है। तो ये है हरीश जोशी जी कह रहे हैं। तो भाई देखो, आपको दोनों सब्जेक्ट ग्रेजुएशन में आपके होनी चाहिए कॉम्बिनेशन के लिए, बाकी पढ़ने आपको चार के चार है, सभी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कॉमन टू ऑल सब्जेक्ट का मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन क्या रहेगा, एनी आइडिया सर? अभी ये मैंने इसका जवाब दे दिया आपको। सर Science में जूलॉजी, बॉटनी, केमिस्ट्री थिंक की सब्जेक्ट पढ़ाने पर पढ़ेंगे, पढ़ने पड़ेंगे क्या सर बताओ, ठीक है प्लीज़, ठीक है। तो हाँ बिल्कुल, जूलॉजी, बॉटनी और केमिस्ट्री तीनों हो गए, तीनों लिखना चाह रहे होंगे, तीनों ही लिखना चाह रहे होंगे तो थिंग हो गया वो, तो तीनों पढ़ने पड़ेंगे भाई, ठीक है ना। तीन के तीन आएंगे तो ये पढ़ने ही पड़ेंगे आपको। सर गढ़वाल वाले गढ़वाल में ही करेंगे क्या सीट्स में, या ऐसा नहीं होता है? देखो गढ़वाल वाले गढ़वाल में ही नहीं, कहीं भी मिलेगा आपको, क्योंकि उसमें कहीं भी मिल जाता है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है ना। तो जब आपका, जब आप मेरिट में आएंगे तो उसके बाद आपकी जो मेरिट बनेगी वो पूरा उत्तराखंड से बनेगी। लेकिन ज़्यादातर ऐसा होता है कि गढ़वाल वालों को गढ़वाल और कुमाऊँ वालों को कुमाऊँ दे दिया जाता है, लेकिन कई बार नहीं भी ऐसा होता है, तो इस उम्मीद में नहीं रहना है, ठीक है। सर यूके जीडीसी की कब आएगी भाई, ये हम नहीं जानते। सर गढ़वाल मंडल वाले कुमाऊं मंडल से भर सकते हैं क्या, दे दिया जवाब। सर एलटी Science में केमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी तीनों सब्जेक्ट पढ़ने हैं, बिल्कुल ये जवाब दे दिया मैंने, इसका जवाब आपको मिल गया होगा। सर मेरा यूटेट एंड सीटेट 2015 का है, वैलिड होगा? बिल्कुल वैलिड होगा भाई, ठीक है। ये मोनिका चमोला जी हैं। चलिए, सिलेबस पढ़ने वाला ही होना चाहिए प्लीज़, हम सबको मिल के आवाज़ उठानी चाहिए। देखो अब कुछ नहीं होगा, आप आवाज़ उठाओ, कुछ करो, इससे अच्छा, इसमें समय बर्बाद करने से अच्छा है आप लोग पढ़ाई में ध्यान दो। सर सिलेबस को डिस्कस कर दो, बिल्कुल सिलेबस को डिस्कस करने वाला हूँ मैं अभी फ़िलहाल जो है जो मेन मेन चीज़ें हैं इस पर देख लेते हैं। सिलेबस को अच्छे से मैं पहले स्टडी करूँगा, उसके बाद आपको बताऊँगा। सर मेरी एज लिमिट अप्रैल में पूरी हो रही है, क्या मैं फिल कर सकता हूँ? देखो यार, एज लिमिट अगर पूरी होगी तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा ना। सर मैंने अभी इनरोलमेंट मैं नाम नहीं लिखाया है तो क्या मैं फॉर्म नहीं भर सकती हूँ? मैंने आपको इसका जवाब दे दिया है, शायद आपको भी इसका मिल गया होगा, ठीक है। मम की लर्निंग है, मॉम की लर्निंग, मॉम की लर्निंग सॉरी, ठीक है। अब डू ड्रीम है तो सर मेरा बीएड का सेकंड ईयर है और सीटेट क्वालिफाई, तो क्या मैं मैंने इसका जवाब भी आपको दे दिया गया है, इसमें दे दिया आगे तो आपको मिल गया होगा। सर एलटी साइंस की प्रिपरेशन करवा दीजिए, बिल्कुल एलटी साइंस के लिए हम आपको मैटर प्रोवाइड कराएंगे। बाकी अगर प्रिपरेशन कराने की बात है तो एलटी साइंस का सिलेबस बहुत ब्रॉड है यार, इतना इतनी जल्दी नहीं हो पाएगा, ठीक है, दो तीन महीने के अंदर नहीं होगा, उसके लिए प्रॉपर क्लासेस चलेंगी, ठीक है, एक एक चीज़ को ध्यान से देखना पड़ेगा और इतना टफ है तो एक ही जैसे एक जीनस पढ़ रहे हो, एक जीनस पढ़ने के लिए आपको दो तीन दिन का समय चाहिए होगा, तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। सर मैंने बीएड और यूटेट फर्स्ट क्लियर है, बस मैं नहीं भर सकती ये फॉर्म। जिसका यूटेट फर्स्ट है वो नहीं भर पाएगा, यूटेट सेकंड इसके लिए ज़रूरी है, ठीक है। जवाब मिल गया होगा सभी को। सर मैंने बीएससी साइंस की और साइंस की है और बीएड अभी कंप्लीट की है और फाइनल रिजल्ट आ गया, क्या मैं फॉर्म फिल कर सकता हूँ? देखिए बीएससी साइंस आपका ठीक है, बीएड भी आपका ठीक है, लेकिन अगर आपका फाइनल ईयर की मार्कशीट आ गई है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, या फिर जब फॉर्म भरने की लास्ट डेट होगी तब तक आपकी मार्कशीट अगर छप जाती है तब आप इस फॉर्म को भर लोगे, ठीक है। या फिर आप यूनिवर्सिटी जा करके मार्कशीट जल्दी से जल्दी निकलवा लीजिए लास्ट डेट होने तक, ठीक है, तो आप तब भी आप इसको कर पाएंगे। सर हम किसी भी मंडल से भर सकते हैं या, देखिए इसका जवाब मैं दे चुका हूँ, ठीक है। पंकज पंत जी, सर प्लीज़ बताएं कि ये गढ़वाल और कुमाऊं के मंडल का मामला क्या होता है। ये मैंने आपको समझा दिया है, संभवतः आपको जवाब इसका मिल गया होगा। सर मेरी tenth twelfth BSc Uttarakhand board से नहीं है, क्या मैं भर सकता हूँ? अगर आपके आपके पास उत्तराखंड का डोमिसाइल है, आपने कहीं से भी पढ़ रखा है तो आप जो है इस फॉर्म को भर पाएंगे। सिलेबस पुराना ठीक था, कोई बात नहीं, ठीक था जो रहा नहीं ठीक था, उसकी कोई वैल्यू नहीं, ठीक है, जो है अच्छा है, ये ध्यान रखना है। चलिए एलटी भरने के लिए रिजल्ट कब तक आना चाहिए सर? भाई लास्ट डेट से पहले आना चाहिए, मार्कशीट आ जानी चाहिए। सर बीएड अपेयरिंग भर सकते हैं, जवाब दे दिया। सर मैंने DUSOL से ग्रेजुएशन की, उसमें मेरे चार सब्जेक्ट थे, हिंदी, इंग्लिश, पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री। इसमें मेरी दो साल इंग्लिश थी, ठीक है, इसमें मेरी दो साल सब्जेक्ट इंग्लिश।
दो साल इंग्लिश थी और लास्ट ईयर हिंदी थी और मैंने बीएड इंग्लिश से किया, तो क्या मैं एलटी इंग्लिश से भर सकती हूँ? देखिए इसमें आपके सब्जेक्ट ये थोड़ा वो है, तो उसमें ना इंग्लिश से भरने के लिए या किसी भी सब्जेक्ट से भर रहे हो तो उसमें ये होता है कि उस सब्जेक्ट वो सब्जेक्ट आपका लास्ट ईयर तक रहना चाहिए, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा सा यार अभी देखना पड़ेगा, मैं आपको इसके बारे में फिर अपडेट कर दूंगा। सर क्या गढ़वाल एंड कुमाऊँ दोनों में से एक भी भर सकते हैं? ये जवाब भी मैंने आपको दे दिया है। अब आगे बढ़ते हैं। Sir BEd second year appearing भर सकते हैं क्या? नहीं सर, मैं यूपी में रहता हूँ लेकिन मेरा डोमिसाइल उत्तराखंड का है का बना है, क्या मैं फॉर्म भर सकता हूँ? बिल्कुल, आपके पास डोमिसाइल उत्तराखंड का है तो आप भर सकते हैं भाई। आप कहीं भी रहें, आप जो है तमिलनाडु रहें, कर्नाटक रहें, आपका अगर यहीं के निवासी हैं, वहाँ किसी वजह से रह रहे हैं तो ठीक बात है। जिनका सीटेट क्लियर नहीं है वो लोग भर सकते हैं क्या? बिल्कुल नहीं भर सकते। जिनका सीटेट नहीं है वो नहीं भर पाएंगे। तो आपको प्लीज़ सीटेट की प्रिपरेशन कीजिए, आप यूटेट या सीटेट जो है क्लियर कर लीजिए। आपके पास यूटेट है तब भी चलेगा, सीटेट है तब भी चलेगा। अदर स्टेट वाले भर सकते हैं क्या? नहीं भर सकते। अदर स्टेट वालों के लिए थोड़ा सा यहाँ पर जो है ग्रुप सी में एंट्री नहीं है, बाकी जो पीसीएस के फॉर्म आए हैं उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। सर सीटेट में सेवेंटी फाइव जनरल डिवीज़न लिखना चाह रहे होंगे, कैटेगरी दिव्यांग कैटेगरी, सॉरी माफ़ी चाहते हैं। सर सीटेट में सेवेंटी फाइव जनरल दिव्यांग कैटेगरी फॉर्म भर सकते हैं क्या? देखो यार वो उसको ना स्टडी कर लेना, ये दिव्यांग वाला मैंने स्टडी नहीं किया, बाकी रिप्लाईज आप लोगों को किए हैं, इसको देख लीजिए आप। सर एलटी कला के लिए यूटेट चाहिए क्या? बिल्कुल चाहिए। पेडागोजी वगैरह का सिलेबस हिंदी में कैसे मिलेगा? तो हिंदी में जहाँ तक पेडागोजी का सिलेबस है भाई वो मैं आपको डिस्कस कर दूंगा, ठीक है। मैं उसको हिंदी में समझा दूंगा आपको जो पेडागोजी का सिलेबस है, ठीक है। जितना देखो क्या होता है ना, आपके समझ में भी आ जाएगा, लेकिन थोड़ा सा आप चाह रहे होंगे कि हिंदी में आ जाता प्रॉपर तरीके से, चाहते हम भी थे कि आना चाहिए था, लेकिन इंग्लिश में ही दिया है और कोई बात नहीं, उस सिलेबस को मैं डिस्कस कर दूंगा हिंदी में आपके साथ। सर यूपी वाले भर सकते हैं फॉर्म, प्लीज़ बताएं। ये जवाब मैं आपको दे चुका हूँ। सर अदर स्टेट वाले वैलिड होंगे सर, तो आपका जवाब आपको मिल गया होगा। जिनका टेट क्वालिफाई नहीं है वो फॉर्म फिल कर सकते हैं क्या? जुलाई 2024 वाला टेट क्वालिफाई हो जाए तो चलेगा क्या? बिल्कुल चलेगा भाई, जब अगर आप जो है इससे पहले लास्ट डेट से पहले अगर आप कर पाते हैं तो चलेगा, अगर फॉर्म भर दिया उसके बाद नहीं चलेगा। टेट वगैरह तो नहीं चाहिए, क्यों नहीं? टेट की बहुत ज़रूरी, टेट ज़रूरी है यार। तो आप लोगों को मैंने विज्ञप्ति के समय भी तो बताया था, इस वीडियो में भी तो आपको मैंने सब कुछ बताया था। इसमें टेट ज़रूरी है क्या? रिप्लाई प्लीज़। बिल्कुल टेट ज़रूरी है इसमें। जुलाई में फोर्टी टू ईयर हो रहे हैं तो आवेदन भर सकते हैं क्या? नहीं भर सकते। फोर्टी टू ईयर की एज कंप्लीट होगी तो नहीं आवेदन कर पाओगे। हेलो सर, मेरा बीएड 2022 में कंप्लीट हुआ है, मेरा बीएड 2019 में कंप्लीट हुआ था, तो मैंने उसी बेस में सीटेट का फॉर्म भरा था, ठीक है। डीएलएड मतलब आपने किया, सॉरी 2019 में, 2019 में सीटेट क्लियर हो गया था, तो बिल्कुल ठीक है। आपका अगर सी आपका डीएलएड पहले हुआ था, आपने फिर बीएड वो भरा था डीएलएड का फॉर्म, ठीक है, तो आप इसको कर पाएंगे। और दूसरा, अगर डीएलएड जो होता है प्राइमरी के लिए होता है, जब आपने डीएलएड के बेस पे टेट किया था तो कि मतलब डीएलएड सेकंड, टेट सेकंड के लिए डीएलएड कैसे एलिजिबल हो जाएगा ना, तो टेट के लिए तो बीएड होना चाहिए ना, तो डीएलएड वाले तो टेट टू के लिए एलिजिबल होंगे ही नहीं। तो आपने किस बेस पे जब वो भरा था तो किस बेस पे टेट टू का फॉर्म भरा था, ये थोड़ा सा यहाँ पर देखने वाली बात होगी। अगर उसमें ये एलिजिबिलिटी थी कि डीएलएड भी बीएड और ना सॉरी डीएलएड और ग्रेजुएशन ये दिया था तो यूटेट वाली उसकी, क्योंकि मैं मुझे याद नहीं आ रहा ठीक से, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है कि जो प्राइमरी के लिए है ना वो यूटेट फर्स्ट है, तो यूटेट फर्स्ट के लिए डीएलएड ठीक है, लेकिन यूटेट सेकंड के लिए डीएलएड तो कोई एलिजिबिलिटी नहीं होनी चाहिए। अगर ये एलिजिबिलिटी नहीं होगी तो फिर आप इसको नहीं भर पाओगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आप बाहर हो जाओगे, ठीक है। अगर ये एलिजिबिलिटी थी तो फिर आप भर सकते हो, ठीक है। चलिए, यूपी वाले सम्मिलित हो सकते हैं, नहीं हो सकते? Thank you sir. तो सर कास्ट सर्टिफिकेट भी सबमिट करना होता है ऑनलाइन या फिर फॉर्म भरते टाइम? देखो जिस समय आप फॉर्म भरोगे ना, कास्ट सर्टिफिकेट का रजिस्ट्रेशन नंबर, उसकी जो वैलिडिटी डेट है या रजिस्ट्रेशन डेट है वो, और उसके जो सर्टिफिकेट नंबर होता है ना, ऊपर एक नंबर होता है, तो वो नंबर डालना होता है, बाकी अपलोड कुछ नहीं करना होता है। वो नंबर आजकल जो डिजिटल नंबर्स होते हैं वो डालने होते हैं उसमें। अदर स्टेट वाले फॉर्म फिल कर सकते हैं, इसका जवाब दे चुका हूँ। सर सीटेट अपेयरिंग भी फॉर्म फिल कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते जब तक आपकी मार्कशीट नहीं आती है। उसमें नंबर डालने होते हैं प्रॉपर, कितने मार्क्स आए हैं और ये सारी चीज़ें डालनी होती है भाई उसमें, ठीक है। चलिए आप आगे देखते हैं। सर एलटी के फॉर्म के लिए सीटेट क्लियर होना ज़रूरी है क्या? मेरा सीटेट क्लियर नहीं है, क्या मैं भर सकती हूँ? देखिए सीटेट या फिर यूटेट दोनों में से एक चीज़ क्लियर होना ज़रूरी है। इसमें सीटेट या यूटेट टू ही मांगा है क्या? बिल्कुल सीटेट टू यूटेट में से एक चीज़ होगा। सर मेरी एज लिमिट अप्रैल में बयालीस ईयर पूरी हो रही है, ये जवाब मैं आपको दे चुका हूँ। अदर स्टेट की एलिजिबिलिटी है या नहीं, इसका जवाब भी आपको मिल गया होगा। सर अदर स्टेट के भी फॉर्म फिल कर सकते हैं क्या? जवाब मिल गया होगा। सर यूपी वाले फॉर्म फिल कर सकते हैं या नहीं, ठीक है, ये जवाब मैं आपको दे चुका हूँ। तो दोस्तों संभवतः सभी लोगों को मैंने जवाब दे दिया है, ठीक है। आप लोगों के प्रश्न जो भी थे आप लोगों ने चाहे इस वीडियो में इसके कमेंट में आपने किए थे या फिर नहीं किए थे, ठीक है, उन सभी को मैंने यहाँ पर कोशिश कर दी है कि मैं सभी लोगों को जवाब दे दूँ। और जिन लोगों के मन में भी सवाल थे लेकिन आपने पूछे नहीं, तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों के सभी सवाल सभी जवाब जो है क्लियर हुए होंगे। फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। बस आप लोग गलती ये करते हैं कि वीडियो को पूरा देखते नहीं, अच्छे से समझते नहीं है और लेकिन फिर डाउट में रहते हैं। तो इसीलिए कोई जानकारी अगर दी जाती है किसी के द्वारा तो आ, उसको थोड़ा सा देख लीजिए, परख लीजिए कि वो सही बोल रहा है या फिर क्या है और आपके साथ क्या यही चीज़ हो रही है, तो तब उस चीज़ में आगे बढ़िए, ठीक है। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है, बाकी लोगों तक को भी हमारी आ, मतलब इन्फॉर्मेशन देना चाहते हो तो आप वीडियो को SHARE कर सकते हैं और वीडियो को LIKE तो आपको करना ही करना है दोस्तों, है ना। तो थोड़ा सा मदद, थोड़ी सी उम्मीद हम भी आपसे रखते हैं। चलिए इस वीडियो में इतना ही, हम आगे नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे आपसे, फिर सिलेबस को डिस्कस करूंगा मैं। इसमें पेडागॉजी का जो इंग्लिश में सिलेबस दिया है उसको मैं हिंदी में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। चलिए इस वीडियो में इतना ही है दोस्तों, हम मिलेंगे अगले वीडियो में। हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।